हेलो जी नमस्ते सफर करते समय हर एक इनसान चाहता है कि अच्छी जगा खाना खाने के लिए रुके जहां कि लुकेशन व्यू और फूड अच्छा हो और सफाई और स्टाफ तो बहुत अच्छा हो तो वाई हम सिमला से घर जा रहे हैं यानि हम जा रहे हैं अपने होमटाउन संदनगर में तो हमें भूख लगी थी तो पहले भी हम इस वाले ढबे में खाना खा चुके हैं इसका नाम पंच्वटी ढबा है बहुत अच्छा खाना यह खिलाते हैं तो आपको भी दिखाते हैं और यहां की लोकेशन और इस धाबबे को तो यह जो आप मेरे विच्छे रोड देख रहे हैं यह सिमला टू मनाली वाला रोड है इसी में ही चमाकडी पूल से थोड़े से आगे यह धाबा पड़ता है काफी अच्छा खाना मिलता है एक बार मैं चाटी सी वस से आया था त आज भी ट्राई करते हैं कैसा खाना के लाते हैं तो जी यह रोड है मनाली शिमला वाला रोड और इसी रोड के साथ है पंचवटी रेस्टोरेंट यह देखो सबसे पहले इस रेस्टोरेंट के बाहर के व्यू दिखा देता हूं यह देखो यहां लिखा है आई लव इस्टूरेंट है चमाकडी पूल से कम से कम एक किलोमेटर पीछे आपको पता लगी गई होगी मंडी से आते वक्त लेप साइड को है और सिमला से आते वक्त राइट साइड को है जो चमाकडी पूल है उससे थोड़ा सा पीछे यानि कि एकर किलोमेटर पीछे यह पंचवटी तो ट्राइ जुरूर करना यहां का फूट काफी अच्छा बनाते हैं तो हमने अभी थाली ओर्डर किया है और एक आइस क्रीम तो चलते हैं हारब क्या खार आइस क्रीम क्यासी है अच्छी है रो क्यों रहे थो आप आइसрок लिए आइस्क्रीम के लिए आइस्क्रीम से खांसी हो जाती है और कोल्ड हो जाता है फिर अगर हो गया फिर क्या करेंगे गशा नहीं होगे फिर और गरेंगे दवाई लेंगे कां से लिए। यह हैं 5 अंदर से काफी इसकाओ रखी है तो जी हमारी थाली आ चुकी है तो ये है मटर पनीर और ये है चने की दाल और ये कड़ी और ये सैलिड और ये चपाती और चावल चपाती में इन्होंने गी लगाया है अच्छा है शुक आ पापर को भी अच्छा है न कर लिए चाहता है तो परली माट खाओ मैं है तो परली माट काओ मैं चाहता है तो कावड़ बबर कॉन आ भी कोट अभी आ जले क्वाड़ खाता है तो जिए मट्र पनीर और चपाति कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि हम फ्री हो गया है कि छोटी सी लोकेशन मैं आपको यहां की उता देता हूं काफी सुंदर व्यू है मोलाओ है अधिया कि कि अधिया है यहां है कि अधिया हिसाए है टॉब अधिया है पोगरा इंसे पासिए कि तन्छ इस चाहर अच्छ अच्छा और हम कहां हुआ है थो जी यहां पर डाले भी रखी हुई है जो कि लोकल होती है खुद की लगायी हुई खेतों में तो जी पंचवटी में हम खाना खाके फ्री हो गया है तो हमने थालिमंगवाई थी काफी अच्छा खाना बना था और पेट भी भर गया तो अब चलते हैं अपने घर की तरफ आई होप आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, सियर एंड चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करना तो चंगा फिर मिलते हो अगली बारी तब तक के लिए बाई बाई